हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम सुरेश निगम, स्वागत है आप सभी का CUET preparations iQuanta पे। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आंसर की आपकी रिलीज हो चुकी है, सभी ने अपने Marks को कैलकुलेट भी कर लिया है अब, और काफ़ी जगह देख भी लिया है कि आ, कितने में एडमिशन्स होगा, कितने में क्या है। तो आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही सटीक और बहुत ही प्यारी सी जानकारी आप सभी के लिए लेके आया हूं फॉर BANARAS HINDU UNIVERSITY में BHU BA में कितना Marks चाहिए। अगर आप BHU BA में देख रहे हैं कि BA में अगर मुझे मेन कैंपस चाहिए BANARAS HINDU UNIVERSITY में, ठीक है, तो उसके लिए कितने Marks आपके होने चाहिए। और अगर मेन कैंपस ना मिल करके ऑफ कैंपस मिलता है, मतलब जो इनके मेन साइट में होते हैं, ठीक है, उसके लिए कितना Marks होना चाहिए, कितने के एप्लीकेशन। तो आज उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे कि BANARAS HINDU UNIVERSITY में CUTOFF 2022 की क्या जा सकती है, यानी कितना Marks आना होगा अगर हमें BHU चाहिए, BANARAS HINDU UNIVERSITY चाहिए BA में, तो उसके लिए मुझे कितने Marks चाहिए होंगे। तो सबसे पहले मैं आप सभी के सामने बता देता हूं कि एक ओवरऑल व्यू दे देता हूं आप सभी के सामने कि क्या है यहाँ पे सारी चीजें। तो अगर हम बात करें यहाँ पे BA में, मीन्स क्या हो गई यहाँ पे किसकी आर्ट साइड की बात हो गई, तो चाहे आपका डोमेन यानी चाहे आप हिस्ट्री से करना चाहते हैं, या है आप हिस्ट्री से करना चाहते हैं, चाहे आप ज्योग्राफी से करना चाहते हैं, या फिर पॉल साइंस से करना चाहते हैं, या फिर सोशल साइंस से करना चाहते हैं, या फिर कोई अदर सब्जेक्ट से आप अगर करना चाहते हैं, ठीक है। तो BHU की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि BHU जो है वो आपके कौन से सेक्शंस को कट ऑफ में लेगा, कौन से सेक्शंस में उसकी मेरिट बनेगी, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले जैसे मैंने आप सभी को यहाँ पे एक फिगर के तौर पे दिखाया है कि BHU BA का जो कट ऑफ कंसीडर होगा, ठीक है, वो आपका लैंग्वेज वाला होगा, जो आपका लैंग्वेज का पेपर हुआ था, सेक्शन फर्स्ट का जो पेपर हुआ था, और सेक्शन थर्ड का जो पेपर हुआ था जीएटी, यानी जो मेरिट बनेगी वो आपकी लैंग्वेज लैंग्वेज वाला जो सेक्शन था जिसमें आपने या तो हिंदी चूज किया होगा या फिर आपने इंग्लिश चूज किया होगा, यानी हिंदी इंग्लिश में किया होगा पेपर, ठीक है। और दूसरा हो गया आपका कौन सा, जीएटी वाला section, general ability test. General ability test में आपका जो क्वांट आया था, रीजनिंग आई थी, ठीक है, करंट अफेयर आया था, इस टाइप में जो आपका सेक्शन थर्ड वाला पेपर था। तो ये दो Marks को कैलकुलेट करके मेरिट बनेगी, ठीक है। इन दो Marks को क्या कर रहा है BA में, इन दो Marks को कैलकुलेट किया जा रहा है फॉर मेरिट बेस में, ठीक है। सेक्शन जो सेकंड वाला पार्ट है, ठीक है, यानी डोमेन सब्जेक्ट वाला पार्ट है, जैसा मैं आपको बता देता हूं। सेक्शन फर्स्ट में आपको जैसे पता है हिंदी और इंग्लिश में आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने थे, 50, तो पर क्वेश्चन Marks कितना था, 4, यानी ओवरऑल 200 Marks था यहाँ पे आप सभी का। क्लियर है। सेक्शन थर्ड की अगर हम लोग बात करें तो जनरल टेस्ट हो गया। जनरल टेस्ट में आपके टोटल Marks कितने थे, 75। अटेम्प्ट आपको करने थे 60, बट टोटल आपके कितने थे, 75 थे। और हर एक क्वेश्चन कितने का था आप ये बताओ, 4 नंबर का, तो यानी कि भी टोटल जो Marks हो गया वो कितना हो गया, 300।
तो बीए में जो मेरिट बनेगी वो आपका सेक्शन फर्स्ट यानी जो हिंदी और इंग्लिश आपने चूज किया होगा किसी एक में, ठीक है, और सेक्शन थर्ड यानी जीएटी वाले सेक्शन, तो इन दोनों को मिला करके आपकी मेरिट बनेगी। इन दोनों को कैलकुलेट करके इन दोनों को मिला के आपकी क्या बनेगी, यहाँ पे मेरिट बनेगी। और इसमें सेक्शन सेकंड वाले पार्ट में कुछ भी नहीं है, यानी इनको कंसीडर नहीं कर रहा है, इसीलिए यहाँ पे क्या है, क्रॉस है। सेक्शन सेकंड में डोमेन वाला जो सब्जेक्ट है उसको वो कंसीडर नहीं कर रहा है। डोमेन वाले सब्जेक्ट में आपके कितने भी मार्क्स हो नहीं हो, मेरिट जो बनेगी वो आपकी सेक्शन फर्स्ट और सेक्शन थर्ड इन दोनों से बनेगी, यानी आ, हिंदी या इंग्लिश या फिर जनरल टेस्ट, इन दोनों को मिला करके यहाँ बनेगी। यानी अगर हम बात करें तो पहले वाले सेक्शन फर्स्ट में आप बताओ कितने मार्क्स थे टोटल मैक्सिमम 200, और अगर लास्ट वाले की बात करें जीएटी वाले में तो इसमें टोटल कितने मार्क्स है 300, तो 200 प्लस 300 यानी ओवरऑल मेरिट बनेगी आपकी इसमें 500 में। अब आप सभी लोग ये कैलकुलेट करिएगा, आप सभी लोग जितने भी आपके आंसर की आप सभी लोगों ने यहाँ पे देख ली होगी, मार्क्स भी कैलकुलेट कर लिए होंगे, तो डोमेन को हटा करके यानी इस 500 में आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। कुछ लोगों के मार्क्स यहाँ पे 300 बन रहे होंगे, कुछ लोग के 250 बन रहे होंगे, ठीक है, कुछ लोग के 350 बन रहे होंगे, कुछ लोग के 400 बन रहे होंगे। तो इस टाइप में अलग-अलग वेरिएशन होंगे सभी के में, ठीक है, अलग-अलग मार्क्स बन रहे होंगे। तो बीए में जिनको चाहिए, ठीक है, वो इन 500 में आपको देखना है कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। 500 में आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, आपके 250 मार्क्स बन रहे हैं, आपके 150 मार्क्स बन रहे हैं, आपके 350 मार्क्स बन रहे हैं, कितने मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा उसमें डोमेन वाले के मार्क्स ऐड नहीं करना है, क्योंकि मेरिट आपकी इन दोनों में से बनेगी, ठीक है, सेक्शन फर्स्ट और सेक्शन थर्ड वाले में से आपकी बनेगी। यानी टोटल 500 में हमें देखना है कि अगर मुझे BHU का मेन कैंपस चाहिए तो मुझे 500 में कितने यहाँ पे मेरे मार्क्स बन रहे हैं। क्लियर हो गया, ठीक है। चलो, तो जैसा कि मैंने आप सभी को बताया है यहाँ पे कि दो ही कंसिडर हो रहे हैं, लैंग्वेज और जीटी वाले के, यानी ओवरऑल 500 में यहाँ पे देखना होगा। अब, अब चलिए समझ लेते हैं कि कट ऑफ क्या रहेगी, 500 में से कितनी कट ऑफ यहाँ पे जा सकती है, कितनी कट ऑफ जा सकती है। तो थोड़ा सा यहाँ पे रुकते हैं और थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए BHU अगर मेन, सभी का सपना होता है BHU में मेन कैंपस में जाने का, ठीक है, और अगर आपको मेन कैंपस से नहीं मिलता है तो जो ऑफ जो BHU से रिलेटेड जो कॉलेज होते हैं उनकी आ, क्या कट ऑफ जाएगी उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। जैसे बहुत सारे लोग, बहुत सारे वीडियोस आपने देखे होंगे, बहुत सारी चीज़ें आपने नेट पे देख भी ली होंगी कि कुछ लोग कह रहे हैं कि मेरे 500 में से, अगर हम 500 की बात करें, ठीक है, कुछ लोग कह रहे हैं मेरे 500 में से सर 400 मार्क्स हैं, ठीक है, तो क्या मेरा सिलेक्शन यहाँ पे हो सकता है, BHU में हो सकता है या एयू में, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में हो सकता है। कुछ लोग कह रहे हैं 450 हैं, ठीक है। तो ऐसे जो अपने आप को बहुत ही बढ़ा चढ़ा के बताते हैं ना, 500 में से सर मेरे 499 आ रहे हैं, ठीक है, मेरे 450 आ रहे हैं, ठीक है, तो इन सबसे आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कट ऑफ जो भी जाएगी, ऐसा नहीं है कि 90% से अबव कट ऑफ चली जाए, क्लियर, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आपकी। अभी मैं आपको बताऊंगा कि आपकी कट ऑफ कितने परसेंट होगी और कितने नंबर पे आपकी जा सकती है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बट इतना ज्यादा वेरिएशन आपका नहीं होगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो बताते हैं अब आपकी कट ऑफ कितनी है। जैसे 500 की अगर हम बात करें, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा 500 में से 500 में से ओनली 70% अगर आपके स्कोर हैं, 70% का मतलब यहां पे हो गया कितना, 500 का 70%, ठीक, यानी ये हो जाएगा 350, ठीक है। 350 अगर मार्क्स आपके हैं तो आपको BHU का मेन कैंपस मिल जाएगा BA में, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से कर रहे हो, हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, सोशल साइंस हो गया, किसी से भी हो गया, ठीक है। 350 अगर आपके हैं, ठीक है, तो आपको कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। 350 अगर आपके हैं तो आपको कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है, ठीक है, सीधे आपको मेन कैंपस BHU का मिलेगा, ठीक। लेकिन अगर आपके 350 से कम है, अब देखिए इसमें भी वेरिएशन हो सकता है, ठीक है, अब ये एकदम एक्यूरेट तो नहीं है, ठीक है, एकदम एक्यूरेट नहीं है, क्योंकि एकदम एक्यूरेट अभी कोई भी नहीं बता पाएगा, तो एक्यूरेट नहीं है। इसमें आपका प्लस ट्वेंटी नंबर इंक्रीज भी हो सकता है और ट्वेंटी नंबर आपका डिक्रीज भी हो सकता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया है। यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स जो होते हैं वो बढ़ेंगे भी और कुछ लोगों के मार्क्स यहाँ पे घटेंगे भी, क्लियर, ठीक है। तो प्लस ट्वेंटी और माइनस ट्वेंटी का वेरिएशन मान के चलिए, ठीक है, प्लस ट्वेंटी इंक्रीज भी हो सकता है और माइनस ट्वेंटी आपका डिक्रीज भी हो सकता है, बट 350 आपका 70% जो है वो इतना तो लमसम यहाँ पे होने को होना ही चाहिए, तो आपको BHU का मिनिमम मिल जाएगा, ठीक है। अब जो इससे रिलेटेड होंगे कॉलेजेस, उसमें अगर हम बात करें, ठीक है, तो उसमें अगर हम बात करेंगे तो उसमें अगर हम बात करें यहाँ पे तो 60 टू 65% में इजीली कैलकुलेट हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यानी अगर आपके मार्क्स 300 लमसम भी बन रहे हैं, 300 के आसपास, प्लस ट्वेंटी इंक्रीज या प्लस ट्वेंटी डिक्रीज, यहाँ पे भी सेम वही है, प्लस ट्वेंटी और माइनस ट्वेंटी रहना है, तो आपको जो BHU से रिलेटेड कॉलेजेस होते हैं वो आसानी से मिल जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, आप फॉर्म में नहीं जाना है आप सभी को। कोई कितना भी कहे कि सर मेरे 500 में से 450 बन रहे हैं, 499 कट ऑफ जाएगी या 450 जाएगी या मेरे इतने मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, तो ऐसा कुछ भी आपको सोचने की जरूरत नहीं है आप सभी को, ठीक है। अगर आपके, मैं आपको बता दूं, इतने अगर आपके परसेंट बन रहे हैं, मींस 350 अगर मार्क्स आपके हैं, प्लस ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी इक्वेशन हो सकता है, बट इतने अगर मार्क्स हैं तो आपको BHU का मेन कैंपस मिल जाएगा BA में, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से उसमें करना चाहें, क्लियर, ठीक है। तो आप सभी लोग कमेंट में आप मुझे ये बताइए कि आपके सभी के कितने कितने मार्क्स आ रहे हैं 500 में। ध्यान रखिएगा डोमेन के मार्क्स इंक्लूड नहीं करना है इसमें, ठीक है। तो 500 में से कितने कितने मार्क्स आप सभी के आ रहे हैं, ठीक है, वो मुझे कमेंट में जरूर बताइए। और किसी को अगर कोई भी क्वेरी हो, कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो, तो जैसे टैगलाइन यहाँ पे चल रहा है, आप साइट में विजिट कर सकते हैं iquanta dot in slash after twelve, या फिर टैगलाइन में जो नंबर दिया गया है इस नंबर पे आप कॉल करके अपनी जो भी क्वेरीज है, कि आपके मन में जो भी डाउट चल रहा है कि एडमिशन प्रोसेस कब से होगा आ, या कितने Marks होंगे या एनीथिंग एल्स कुछ भी हो, ठीक है, तो आप सभी लोग वहां पे उस नंबर्स पे कॉल करके आप सभी लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। तो सभी लोग कमेंट करके बताओ कितने कितने Marks आप सभी के आ रहे हैं, या कोई भी आपके मन में क्वेरी है तो वो भी आप मुझे बताइए, ठीक है। तो ये था और इस तरह का कि BHU BA में कितने Marks आपके आने चाहिए, ठीक है। इसी तरह की और भी वीडियो आप सभी के सामने मैं लाता रहूंगा, अपडेट करता रहूंगा, जैसे जैसे अपडेट होता रहेगा वैसे वैसे आपके सभी के सामने लाता रहूंगा। आज मैं BA का लाऊं, ठीक है, कल आप सभी लोग कमेंट करके बताइए कि आप सभी को और किसका चाहिए, बीएससी एग्रीकल्चर का या बीएससी का और किसी का, ठीक है, तो कमेंट करके आप सभी लोग बताइए। तो इसी तरह की और भी वीडियो के लिए आगे भी आते रहेंगे, तब तक आ, तब तक के लिए आप सभी लोग उसको ध्यान रखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाओ, जितने भी लोग हैं ज़्यादा से ज़्यादा फैलाओ, क्योंकि ये एकदम एक्यूरेट है, इससे ऊपर आपके यहाँ नहीं जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को फैलाते रहें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में। Thank you सभी को, टेक केयर।